आप सभी को दोबारा मैं स्वागत करता हूँ। मैं सबको म्यूट कर देता हूँ, आप सभी को थोड़ा डिस्टर्बेंस ना हो। तो बहुत बढ़िया। तो अपने आप पर विश्वास रखते हुए खुद को व्यवस्थित करना, व्यवस्थित करना मतलब क्या है आप बताओ। कोई भी बिजनेस आप करते हो तो आप बिजनेस करने के लिए मान लीजिए कोई भी बिजनेस को आप चुनते हो और उसके लिए क्या आपको बिना सिर्फ सोचने से हो जाएगा? नहीं, सोचने के साथ साथ आपको विश्वास होता है। मान लीजिए आप, मान लीजिए एक परचूने का दुकान खोलने का आपने सोच विचार किया है ना, तो आपको पहले सबसे पहले पता करोगे कि भाई दुकान कौन सी जगह खोलनी है, है ना, और वहां पर रेंट कितना लेगा, महीने का रेंट दस हजार होगा। आप बताइए बारह महीने के लिए बारह एक लाख बीस हजार का रेंट होगा और पांच साल तो मिनिमम मैं इसको करके देखूंगा, तो कितना हो गया, बारह पंचे साठ, छह लाख रुपए आपको रेंट के लिए आपको व्यवस्थित करना पड़ेगा ना। वो तो प्लानिंग आपको होना चाहिए, आपको एक विश्वास होना चाहिए कि भाई ये परचून का दुकान मैं सफल बनाऊंगा। दूसरी बात, यदि इस समाज मतलब वहां पर जहां पर आप दुकान खोलोगे वहां पर उस मैक्सिमम क्या चीज की लोग ज्यादा डिमांड करते हैं, है ना, वो सारा सामान आप वहां पर रखते हैं। तो उसके लिए मान लीजिए बीस लाख रुपए की आवश्यकता है, तो क्या बीस लाख के बिना क्या आप परचूने की दुकान के वहां पर सामान आप डाल सकते हो? विश्वास तो है आपको परचूने की दुकान बहुत बेहतरीन से चलाऊंगा, लेकिन बीस लाख रुपए का व्यवस्थित कौन करेगा? वो आपको करना पड़ेगा, है ना। और वहां पर दस घंटा, बारह घंटा, चौदह घंटा बैठने के लिए किसको किसको सोचना पड़ेगा? वो आप अपने आप को सोचते हो, बैठते भी हो, कभी ग्राहक आता है कभी नहीं आता है, फिर भी आप उसमें लगे रहते हो। यस नो, कितना कितने लोग समझ में आ रहा है बात बताइए? पॉइंट नोट, पॉइंट नोट कर पा रहे हैं आप लोग, समझ पा रहे हैं? तो व्यवस्थित करना, तो सेफ सब में आप आए हो तो ट्रेनिंग मीटिंग में जाने के लिए क्या दस लाख रुपए मांग रहे हैं? बताइए। क्या आप एक दिन में प्लान दिखाने के लिए जाएंगे? क्योंकि दिन में दो हजार का तेल डाल रहे हैं, एक सौ रुपए का तो तेल डाल रहे हैं, एक सौ रुपए दो सौ रुपए को भाड़ा जा रहा है। क्या महीने में चार पांच हजार रुपए आप खर्च करने के बाद महीने में आठ लाख कमाने वाला बिजनेस है, तो आप पहले आने का क्यों सोच रहे हैं? पहले तो लगाना पड़ेगा ना, सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, जाना पड़ेगा ट्रेनिंग मीटिंग में। लेकिन क्या किया, पंद्रह हजार रुपए दे दिए, सामान मिल गया और उसको लगता है कि भाई मैंने तो एहसान कर लिया और मेरा सात जन्म का इसने ऋण खा लिया है और इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगा, ये मेरे को थोड़ा सा मेरा पैसा तो कमाई करके देना पड़ेगा इसको, ऐसा सोच लेते हैं। इसीलिए निन्यानवे प्रतिशत लोग NETWORK MARKETING बिजनेस में असफल है। लेकिन जिन लोगों ने इस बिजनेस को सही प्रकार से इस किताबों को पढ़ा, अपने गुरुओं को सुना, ट्रेनिंग मीटिंग को छोड़ा नहीं, उन्होंने अपना जिम्मेदारी ली और आने वाला दस साल तक इसको कमर कस के काम करने के लिए सोचा, वो सभी लोग आज है ना कहाँ से कहाँ अमीर बन चुके हैं, धनी व्यक्ति बन चुके हैं, है ना। तो मैंने एक ही चीज देखा दोस्तों, पूरा समाज में गरीब वो लोग वही लोग है जो वाकई में जो सीखना नहीं चाहते, जो आगे भी जिसके अंदर विश्वास नहीं है, जो निर्णय नहीं ले पाते, ठीक है, जो मेहनत करने में आलस है, ठीक है, जो खोज नहीं करते, जो संतुष्ट रहने वाला है, ठीक है, और जो ज्यादा किसी को ना जो जो सिखाता है तो सिखाने वाले के उल्टा सिखा देता है, जो जो अपने आप को एमबीए मुझे बहुत आता है ऐसा उसको लगता है, वो ही व्यक्ति सबसे ज्यादा गरीब इस समाज में है। यस सर नो? तो इसीलिए अपने आप को व्यवस्थित करिए, पैसे से हो। अभी आज के जमाने में आप स्कूटी नहीं है, हाँ, अभी आज 21वीं सदी के जमाने में 2024 चल रहा है, अभी भी यहाँ से पैदल पैदल कब तक पैदल में डायमंड बन पाएंगे, है ना। तो इसीलिए क्या है, सीखिए, वो सारा काम सीखिए, स्कूटी सीखना, गाड़ी सीखना, बाइक सीखना। आप बताओ, आप लोगों से तो मेरा उम्र बहुत कम है, लेकिन मैं तो ट्रक भी चला लेता हूं, जबकि मैं ट्रक ड्राइवर नहीं था, है ना। मेरे को गाड़ी किसी ने नहीं सिखाया, मैंने खुद सीखा है। बाइक चलाना किसी ने नहीं सिखाया, देख के हमने सीखा है, है ना। तो मैंने देखा कि भाई एक बाइक हो, चाहे स्कूटी हो, चाहे गाड़ी हो, एक जगह से यहां से हम सौ सौ किलोमीटर, दो सौ, पांच सौ, हजार किलोमीटर तक भी हम खुद जा सकते हैं यदि हम चाहे तो। हमारे पास साधन है, हमें बस की इंतजार नहीं करना पड़ता, हमें ट्रेन का इंतजार नहीं करना पड़ता, है ना। हमें हम खर्चे के बारे में नहीं सोचते, हम सोचते कि भाई वो जहां काम करना है वो काम जरूरी काम समय पर होना चाहिए। हमारा दिमाग में हमेशा वो चीज सोच मतलब लगता है, इसीलिए हम बाइक चला सकते हैं तो हम आराम से सौ दो सौ किलोमीटर आप, है ना, कोई टेंशन नहीं। लेकिन आपके पास बाइक ना हो, गाड़ी ना हो, आप नहीं चला सकते ना, तो सोचना पड़ेगा कल जाऊंगा ला, लेकिन वहां पर तो क्या है, बस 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 का तो टाइम निकल गया, तो उस दिन पूरा पूरा समय बर्बाद हो जाता है उस दिन का। तो गाड़ी चलाना, बाइक चलाना, स्कूटी चलाना, ये बहुत अच्छा गुण है, बहुत अच्छी मतलब योग्यता है ये। और इस चीज को सीख पाएंगे तो आप कभी भी निर्भर नहीं रह पाएंगे किसी को पर, आत्मनिर्भर बनिए। कहीं भी प्लान दिखाना हो, जाना हो, स्कूटी बाइक में जाइए, कार है तो कार में जाइए, दूरी में जाना हो तो, है ना, इस तरह से। और कार हो चाहे बाइक हो चाहे किसी चीज में भी आप थोड़ा सा खर्चे करके जा रहे हो ना, तो ये मत सोचना कि सिर्फ सबके लिए खर्च कर रहा हूं, अपने लिए कर रहे हैं आप, है ना। आपका गाड़ी है, आप जाओगे तो फीलिंग्स कौन लेगा? फीलिंग्स तो मैं ही लूंगा ना। और पचास लोगों के बीच में जब गाड़ी से उतरेंगे तो सम्मान शोभा किसका बढ़ेगा? आपका बढ़ेगा। तो सिर्फ सबके लिए क्या खर्च कर रहे हैं आप, वो तो शौक है अपना, है ना। तो हम कुछ भी करते हैं सिर्फ सबका नाम लगा देते हैं, सिर्फ सबके लिए ये कर दिया, सिर्फ सबके लिए वो कर दिया। इसका मतलब आप अपने लिए नहीं कर रहे हो, सिर्फ सबके लिए कर रहे हो। इसीलिए वो ऐसा सोचने वाला व्यक्ति बिजनेस को बहुत जल्दी छोड़ता है, बहुत जल्दी छोड़ देता है वो कंजूस आदमी, कंजूस मक्खीचूस आदमी जीवन में कहीं नहीं पहुंचता है वो, है ना। लेकिन मैं बताना चाहूंगा, जब मैंने नौकरी छोड़ करके आया मेरे दोस्त, नौकरी छोड़ के मैं जब आया था, तीन सौ रुपये तेल डालने तक का भी परिस्थिति खराब होता था। माल बाजार में मैं टीम बनाने के लिए आता था, है ना। बाइक मैंने, मेरे पास बाइक भी नहीं था। हमें मेरे मेरे बड़े भैया से मैंने बाइक लिया, मैंने नया बाइक खरीदा था लेकिन उन्हीं को बेच दिया था। मेरे पास जब नौकरी छोड़ा था मेरे पास कुछ नहीं था, ना बाइक था, ना स्कूटी था, ना घर भी था, कुछ भी नहीं था। लेकिन एक ही मन में था कि कुछ करना है, कुछ करना है, कुछ करना है। ऐसा सोचेंगे तो आपको मोटिवेट ना कोई कोई व्यक्ति को भी आपको मोटिवेट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। आपका जिंदगी में आपका सपना, आपका कारण ही आपका सबसे बड़ा मोटिवेशन है। और जिसका ये नहीं है, जिसके पास नहीं है, तो उसके लिए कोई कुछ नहीं है, है ना। तो इसीलिए पहले बाइक में दौड़ा दौड़ा दौड़ा, प्लान FOLLOW-UP किया, फिर मैं बना पर्ल से एमरेल्ड, पर्ल से गोल्ड, पर्ल से टोपाज बना, बहुत जबरदस्त टोपाज बन गया, और टोपाज से नियरेस्ट टू एमरेल्ड बना, तो फिर मैंने गाड़ी ले लिया। गाड़ी फिर अगरबत्ती लगा करके घर में रखने के लिए नहीं, गाड़ी में इसलिए लिया ताकि ठंड के मौसम में हो चाहे गर्मी के मौसम, बरसात के मौसम, चौबीसों घंटा में जितना भी पैसा आता था पूरा का पूरा गाड़ी में तेल डाल के मैं टीम को मदद के लिए निकलता था। कभी भी पैसे को बचत और घर में रखने के लिए नहीं, टीम को आगे सिखाने के लिए, टीम की मदद करने के लिए, है ना। हाँ, लेकिन मैंने जमीन एक लोन लिया, अपना एक लोन लेकर के मैंने जमीन लिया था, तो एक लाख तीस हजार में लिया था। तो दौड़ते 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 ऐसा दिन आया कि चेक कम आते थे लेकिन खर्चा होता था, लेकिन पैसा इतना दिक्कत हो गया कि खाने के लिए भी दिक्कत पड़ गया। तो फिर मैंने वो जमीन को मैंने मैंने बेच दिया, बारह लाख में बेच दिया। और मेरे पास जब बड़ा पैसा आ गया तो उस पैसे को लगाया, रखा, उसको नहीं कि फिक्स डिपॉजिट में रखेंगे, बच्चे के लिए रखना है, नहीं, जिस बिजनेस में यहाँ पर डायमंड बनने के लिए मैंने यहाँ पर आया हूं, सबसे पहले डायमंड बनना है। मैंने कभी भी गाड़ी में तेल डाल करके टीम को मदद करने में कभी भी नहीं, कभी भी कंजूसी नहीं की ना। नया गाड़ी लिया, लेकिन गाड़ी लिया एकदम कैश में नहीं लिया, डेढ़ लाख रुपए दिया मैंने, डेढ़ लाख रुपए दिया, बाकी लोन करा लिया, थोड़ा थोड़ा लोन चलता जाएगा। और हर महीने में कम से कम दस पंद्रह हजार का तो तेल डाल करके गाड़ी में मैं खुद गाड़ी चलाता था। ऐसा नहीं कि ड्राइवर चाहिए, मैं खुद सीखा। जो जो चीज की वजह से मेरा सपना में रुकावट आ रही है वो सारा सारा चीज मैं सीखूंगा, ये, ये मेरे अंदर में था। तो मैंने गाड़ी भी सीखा और जिंदगी में कभी पहाड़ में गाड़ी मैंने चलाया ही नहीं था दोस्तों, और पहाड़ में भी गाड़ी चलाना सीख गया, है ना। और एक लाख दस हजार किलोमीटर गाड़ी चलाया। तो मेरे कहने का तात्पर्य ये है दोस्त, कंजूसी करके ना काम नहीं कर सकते हैं। थोड़ा सा आप अपने बच्चे के लिए, शादी के लिए जब पैसा इकट्ठा करते हैं, है ना, मकान के लिए जब आप पैसा खर्च करते हैं, घर में गाड़ी के लिए खर्च करते हैं, हर चीज के लिए जब आप पढ़ाई लिखाई के लिए खर्च करते हैं, तो सेफ शॉप भी आपका जिंदगी परिवर्तन करने वाला एक छोटा सा बच्चा है, इसके ऊपर भी खर्च कीजिए। यहाँ पर खर्च करके, और इसमें ऐसा नहीं कि लाखों रुपए, महीने में डेढ़ महीने में को ट्रेनिंग पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए देने में क्या जा रहा है बताइए।
है ना। साल में एक बार दिशा ट्रेनिंग, हमारा माइंड ट्रेनिंग, छह हजार दे करके फाइव स्टार होटल में रुक करके आप आएँगे। फाइव स्टार होटल में चार दिन रो सो, सो के खाना खा के अपने आप को अमीर महसूस करके आएँगे। छह हजार में मिलेगा फाइव स्टार होटल में, बताइए। सेफ साहब का पावर है ये। जाओगे तो पचास हजार का बिल बना के भेज देगा आपको। लेकिन हम लायक ही नहीं है, हम लायक ही नहीं है। हम छह हजार नहीं देता ना तो हम पचास हजार खर्च किया ऐसा करके रोज। मैंने देखा है, टीम में देखा है, है ना, जिसके अंदर में समझ नहीं है, जिसके अंदर में कृतज्ञ का भाव नहीं है, जिसके अंदर में जीवन में, में हमारे लिए क्या अवसर है उसको समझ नहीं है, वो कैसे बढ़ पाएगा आगे, बताइए, है ना। तो इसीलिए बड़ा सोचिए, बड़ा सोचिए, आप बहुत बड़ा, मतलब बड़ा खर्च भी कीजिए, दमदारी से मेहनत कीजिए, है ना, अपने आप को बंधन में मत रखिए, बहुत बड़ा काम होगा, ठीक है। अपने आप को जितना बड़ा आज हो सकता है आपके पास पैसा ना हो, कुछ भी हो, लेकिन आपका सोच बड़ा है तो आपको काम करने से, आपको मेहनत करने से कोई नहीं रोक सकता। ये प्रगति सूत्र पढ़ना, ये करना, प्लान करना, ये तो छोटी मोटी बात है, ये कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं होना चाहिए तो। लेकिन एक प्लान करने के लिए, FOLLOW-UP करने के लिए, प्रगति सूत्र किताब पढ़ने के लिए, मीटिंग में आने के लिए आदमी को पैर पड़ना पड़ता है, फिर भी नहीं आता। बनेगा डायमंड, बताइए, करोड़पति, है ना। तो सेल्फ डिसिप्लिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सेल्फ डिसिप्लिन, है ना। इतना सुनहरा अवसर हमको मिला हुआ है दोस्तों, तो हमको कुछ करना है, ठीक है। तो इसीलिए तो यहाँ पर अपने आप पर विश्वास करिए, अपना व्यवस्था खुद कीजिए, स्कूटी हो, बाइक हो, थोड़ा सा पैसा खर्च करना हो अपना बैग में रखिए सपोर्ट में। और कभी भी काम से सबका काम करते समय, है ना, पैसा का दिक्कत आया बोल के मत बोलिए, अपना पैसा का दिक्कत को सोल्यूशन करना, समाधान करना खुद का है। लक्ष्य निर्धारित करना है, लक्ष्य को निर्धारित करिए। लक्ष्य निर्धारित नहीं है तो आप बताओ, एक लेटर में आप लेटर लिख दिया, लेकिन आपने एनवेलप में डाल के आपने पोस्ट ऑफिस में जाकर डाल दिया, लेकिन उसमें कोई आपने पता लिखा नहीं, पता ही नहीं लिखा, तो कहाँ जाएगा वो, कहीं नहीं जाएगा। तो आप और हम इस धरती में जन्म लिया है तो हमारा लक्ष्य क्या है? चौबीस घंटा दिन रात हो रहा है, रोज बीत रहा है, हमने क्या अचीव किया, हम कहाँ जाना चाहते हैं, हमने परिवार के लिए क्या किया, समाज के लिए क्या किया, मेरा बैंक बैलेंस कितना है, मैंने क्या इंपॉर्टेंस काम किया, क्या इतना सोच सोच नहीं, नहीं सकते हम लोग, बताइए। हमको सोचना चाहिए, समझना चाहिए। और बाहरी दुनिया में कोई ऐसा सिखाने वाला नहीं है। और यहाँ पर एक बार सीखने के बाद फिर सौ बार सिखाने की इंतजार मत कीजिए, सीखने के बाद काम करना शुरू कर दीजिए, है ना। इसलिए लक्ष्य को पूरा करते समय आई हुई मुश्किलों का विश्लेषण करते हुए समझ एवं सूझबूझ पैदा करना। लक्ष्य जब आप लक्ष्य को पाने के लिए जब आप फील्ड में मेहनत करते हो, हाँ, फाइनेंशियल प्रॉब्लम तो आएगी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आएगी, वो तो घर में भी आएगा, अब नहीं आया है सेफ सब आने से ही सब आपका घर में समस्या आए पैसे का नहीं, वो तो जीवन का हिस्सा है, कभी पैसा आता है कभी नहीं होता है, कभी कुछ होता है, है ना, ये तो जीवन का एक हिस्सा है। लेकिन लक्ष्य के प्रति आप जब भागते समय में जो जो आर्थिक परिस्थिति आए, अपना शरीर स्वास्थ्य में गड़बड़ आए और आपका इमोशनल में भी थोड़ा दिक्कत आए, जब आपको सफलता नहीं मिल रहा हो, तो उस टाइम में सूझबूझ के द्वारा सूझबूझ पैदा करना है। उस टाइम बचपना बचपना नहीं बनना है, है ना, हमें ऐसा हरकत नहीं करना है कि हाँ नेगेटिव वाला बात करना है, नहीं, हमारे अंदर में सूझबूझ होना चाहिए, समझ। जब तक पैसा आ रहा हो, जब तक तरक्की हो रहा है तो धन्यवाद अपलाइन को, बहुत बढ़िया, खुश है। और जब पैसा आना बंद हो गया, है ना, उस हिसाब से सफलता नहीं मिलना बंद हो गया, तो सूझबूझ खत्म और अब दोष देना शुरू कर दिया सिस्टम को, अपलाइन को, कंपनी को, है ना। तो ऐसे नहीं, सूझबूझ पैदा करना, है ना। दिक्कतें तो आएगी, हर चीज में दिक्कतें आएगी, लेकिन उस दिक्कतों से पार करने के लिए हमको वहां पर समाधान ढूंढने की आवश्यकता है, सही है। लक्ष्य पूरा करने के लिए बिना रुके निरंतर प्रयास करना। लक्ष्य तो पाना चाहते हैं, लेकिन क्या आपका काम में, आपका सिखलाई में, आपका मेहनत में निरंतरता है? कभी आपने अपने आप के ऊपर झांक के देखा, पूछा अपने आप से? तो हमें अपने नजरों में ही तो सबसे पहले अपने आप को गिरने से बचाना है, अपने आप को अपने नजरों में अपने आप को मेहनती साबित करना है। तो खुद को साबित करना है, हमें किसी और को साबित नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, निरंतर प्रयास करने की आवश्यकता है। इसलिए निरंतर मीटिंग्स में आइए, ट्रेनिंग्स में आइए, किताब पढ़िए, अच्छे कामों को कीजिए, है ना। और नए काम, ये नया काम है ना आपके लिए, क्योंकि अभी तक जो पुराना काम करके आए वहां से तो आपको वही मिला जितना मिलना था, और वही करते जाएंगे तो उतना ही मिलने वाला है, उससे ज्यादा क्या मिलने वाला है। लेकिन आज जो नया बिजनेस मिला है तो इसके लिए आपको हमेशा सीखने में, है ना, मेहनत करने में, तैयारी करने में हम। अच्छा, मेरा आवाज सुनाई नहीं दे रहा है? थोड़ा सा रुक जाइए, हाँ अभी आएगा। अब ठीक है, नेटवर्क चला गया था मेरा।
अभी सुनाई दे रहा है आप लोगों को? जी thank you. तो क्या है, लक्ष्य को पूरा करने के लिए बिना रुके निरंतर प्रयास करना, ठीक है, तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत में क्या बोला, बहुत सारे पढ़े लिखे लोग आपको फील्ड में कभी भी मौका मिलेगा सुनने का कि वो तो फलना तो जुड़ा था, वो तो जुड़ा था, फलना जुड़ा था, पढ़ा लिखा भी था, सब कुछ था, वो क्यों फेल हो गया? तो आपने इस तरह से जवाब देना है कि भाई किसी भी चीज को सफलता प्राप्त करने के लिए सिर्फ पढ़े लिखे होने से नहीं होगा, उस काम को करने के लिए निरंतर प्रयास, सीखना। तो उन्होंने नहीं किया तो वो फेल हो गया, तो क्या वो फेल हो गए तो क्या आप भी फेल हो जाओगे? उसने तो गलत तरीके को अपनाया, तो क्या इस बिजनेस में जुड़ने के बाद क्या आप गलत तरीकों को अपनाओगे या सफलता वाले तरीकों को अपनाओगे? तो बोलेगा हाँ सफलता वाले तरीकों, तो आप सफल हो सकते हो। तो इस तरह से लोगों का डाउट क्लियर करके लोगों को विश्वास जीतना है। सिर्फ जुड़ो जुड़ो बोलने से नहीं चलेगा कि जुड़ जाओ, बहुत बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत तरक्की कर रहा है, ऐसे नहीं। लोगों को मन में जो डाउट से उसको अच्छे से भली से आपको क्लियर करना पड़ेगा, है ना। इस तरह से आपको लोगों का समाधान करता बनना है। लोगों के पास समस्या हुआ लेकिन आपने समाधान देने वाला व्यक्ति बनना है। यदि आप इन सूत्रों का क्रमागत यानी कि लगातार रूप से अनुसरण करते हैं तो मेरा दावा है कि सफलता अति शीघ्र आपके कदमों में होगी। तो बात सेफ शॉप में आईडी डलने से साल, दो साल, तीन साल, क्या कभी आपको बोला गया था कि तीन साल बाद आप काम नहीं करेंगे तो आपके आईडी में डायमंड्स होगा, आपका पैसा आएगा? कभी बोला था किसी को? नहीं बोला था मेरे दोस्त। ज्वाइनिंग होना आपकी सफलता का निशानी नहीं है। ज्वाइनिंग होने के बाद वो काम को समझ के साथ करना और इस चीज को आप दोहरा करके आपको सफलता पाना, ये आपका मकसद है। वो जब तक आप करेंगे नहीं तब तक आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। तो इसीलिए कंपनी में कोई दोष नहीं है, सिस्टम में कोई दोष नहीं है, अपलाइन में दोष नहीं है। 99% जो दोष होता है दोस्तों, जो व्यक्ति जुड़ता है ना उसी में कमी होता है। लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल बात यह है कि स्वीकार कर पाना ही कठिन है। स्वीकार करना, आदमी मानता नहीं है कि भाई मेरे से ये कमी होता है, आज के बाद मैं अपने आप को सुधार के मैं काम करूंगा। 99% लोग मानने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि ईगो है ना। यस नो, ईगो को बड़ा बनाएगा, जीवन भर गरीब रहेगा, लेकिन उस ईगो को तोड़ करके, गलती को स्वीकार करके, अपने आप को सुधार करके अपने परिवार के लिए कुछ करना, बहुत ही कम लोग होते हैं, बिरले लोग होते हैं वो सोचने वाले, है ना। इसीलिए इन सूत्रों को विस्तृत रूप से जानने के लिए मेरी एक, है ना, मेरी एक किताब सफलता के नए आयाम को अवश्य पढ़ें। सफलता आपसे बचकर नहीं निकल सकती, ठीक है। तो thank you very much. आज के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपना बहुमूल्य समय निकाल करके आज की जूम मीट सेशन पर आए। तो कल के लिए होमवर्क रहेगा, है ना। तो जितना भी पढ़े लिख अभी तक जो जो हुआ है ना, उसी को दोबारा पढ़ के आइए आप, है ना, पढ़िए, क्योंकि आप पढ़िए और मैं बार बार बोलता जाऊंगा, और आपको तब तक पढ़ना है जब तक आप लोगों को अच्छे से समझाना आपको ना आए, ठीक है। ये सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है ये।
प्लान दिखाना वो दिखा देंगे, लेकिन लोगों को डाउट्स को ऑब्जेक्शन हैंडलिंग के लिए इस तरह का आपको तैयारी करना पड़ेगा, जिस तरह से बच्चे तैयारी करते हैं बड़े बड़े एग्जाम्स को देने के लिए, है ना। तो क्या आप सभी तैयार हैं? तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी को जोरदार ताली होना चाहिए। आज हम सभी ने बहुत अच्छे से सीखा और आप सभी ने सीखा, लेकिन आपके साथ साथ मैंने भी सीखा। और मैं तो, मेरा तो एक ही सिद्धांत है, जब तक संसार में जिंदा हूं तब तक सीखता रहूंगा और मेहनत करता रहूंगा, और अपने परिवार के लिए तो कुछ करना है, लेकिन समाज के लिए बहुत बड़ा कुछ करके जाना है, ये मेरा एक संकल्प है। ठीक है, मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं, wish you all the best, जय हिंद, गो डायमंड। और कल हम लोग का कोर ट्रेनिंग होने जा रही है, लेकिन दिल्ली टीम को मैं मिस कर रहा हूँ। कोर ट्रेनिंग यहाँ पर अभी बंगाल में हो रही है, चाहो तो आप भी आ सकते हो। राम अवतार सर जी, कभी कभी यहाँ ट्रेनिंग मीटिंग हो ना तो आपको बुलाए तो इधर आना, क्योंकि हमारे गुरुजी सब आगरा के रहने वाले थे और हमको बुलाते थे, यहाँ से आगरा पहुंचते थे, दिल्ली पहुंचते थे, जयपुर पहुंच जाते थे, अपना गुरु को बात को कभी नहीं काटते थे। सही है, तो सीखने के लिए दूरी भी नहीं होना चाहिए, हर चीज प्लानिंग के साथ करना है। ठीक है, एक समय में हम उधर जाते थे तो कभी बुलाए तो जरूर आप लोग भी इधर आइएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आएंगे तो कुछ ना कुछ आप लोग सीख के जाएंगे। मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं, wish all the best and जय गणन, आपका दिन शुभ हो। थैंक यू वेरी मच, नमस्कार जी।